आज हम एकदम नए तरीके से कढ़ी बनाने जा रहे हैं। ये कढ़ी होगी पालक वाली, बहुत ही स्वादिष्ट बनती है और पौष्टिक भी होती है। तो चलिए बनाते हैं सिंपल और आसान तरीके से राजस्थानी स्टाइल की पालक वाली कढ़ी। स्वागत है आपका Swadya Rasoi में। इसके लिए यहाँ पे मैंने लिया है करीब 100 ग्राम पालक। इन पत्तों को मैंने अच्छी तरह धो लिया है और इसकी डंडियाँ हटा के और इस तरह पत्तों को चॉप कर लिया है। तो इस तरह बारीक काट के अलग रख दें। अब हम कढ़ी बनाने के लिए यहाँ पे छाछ का यूज़ कर रहे हैं। आप चाहें तो दही भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ ली है आधा लीटर छाछ। ये छाछ थोड़ी खट्टी है, इससे कढ़ी अच्छी बनती है। अब हम इसमें बेसन मिलाएंगे। तो मैं ले रही हूँ 4 चम्मच बेसन। तो 4 tsp बेसन ही डालें। अगर आपको एकदम परफेक्ट कढ़ी बनानी है तो फिर आपको करेक्ट रेशियो से बेसन और छाछ लेना होगा। अगर आप दही यूज़ कर रहे हैं तो पहले उसे थोड़ा पतला कर लें, उसके बाद उसमें 4 चम्मच बेसन मिला के और पानी मिला के उसको पतला कर सकते हैं। तो यहाँ मैं हैंड ब्लेंडर से इसको अच्छी तरह फेंट रही हूँ ताकि बिल्कुल भी इसमें गांठें ना रहें। नमक डाल देते हैं इसमें और थोड़ी सी हल्दी, लाल मिर्च डाल रही हूँ मैं यहाँ पे 1/4 चम्मच। अब सब चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। अब इस छाछ के मिक्सचर को हमें थोड़ा डाइल्यूट करना है, तो इसमें हम मिलाएंगे थोड़ा पानी। मैं यहाँ पे 1.5 glass पानी ऐड कर रही हूँ, क्योंकि जब हम इसे उबालेंगे तो धीरे-धीरे ये गाढ़ी होती जाएगी। तो अब इसको देखिए आप, इस तरह की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए कढ़ी बनाने के लिए। अब एक कढ़ाई में मैं देसी घी डाल रही हूँ 1 चम्मच। घी का तड़का अगर आप लगाएंगे तो कढ़ी स्वादिष्ट बनेगी। तड़के के लिए आधी चम्मच जीरा, आधी चम्मच राई, आधी चम्मच मेथी दाना लेंगे और 1 से 2 चुटकी हींग डालेंगे। अब सब चीज़ों को हम इसमें डाल देते हैं। अगर आपके पास करी पत्ता अवेलेबल हो तो आप करी पत्ता भी डाल सकते हैं, मेरे पास अभी अवेलेबल नहीं है। साबुत मसाले अब थोड़े से फ्राई हो गए हैं तो इसमें डाल देते हैं हरी मिर्च। मैंने ली है 2 हरी मिर्च, स्लिट करके इसमें डालें। इसी के साथ मैं यहाँ पे अदरक लहसुन का पेस्ट डाल रही हूँ। ये है मारवाड़ी स्टाइल की कढ़ी, तो इसमें अदरक लहसुन भी डलता है। इसको भी थोड़ा फ्राई कर लेंगे। जब ये थोड़ा सा भुन जाए और इसमें से खुशबू आने लगे तो उस स्टेज पे हम पालक डाल देंगे। तो ये बारीक कटा हुआ पालक डाल दिया है मैंने। अब इसे लगातार चलाते हुए लो फ्लेम पर भूनेंगे। थोड़ा सा जब पालक फ्राई हो जाएगा और गलने लग जाएगा तब हम इसमें डालेंगे वो छाछ वाला मिक्सचर। तो देखिए पालक अब गलने लग गया है, अच्छे से फ्राई हो गया है। तो फ्रेंड्स, अगर रेसिपी के INGREDIENTS- की लिस्ट आपको चेक करनी हो तो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दी हुई है, आप वहां जाके भी चेक कर सकते हैं। अब इसमें हम छाछ और बेसन वाला मिक्सचर डाल देंगे और अब हमें लगातार चलाते हुए इसको पकाना है। अभी भी गैस का फ्लेम एकदम लो रखेंगे और धीमी आंच पे इसको लगातार चलाते हुए हमें पकाना है। कढ़ी बनाने में काफ़ी समय लगता है, इसको आप जल्दबाजी में नहीं बना सकते हैं। तो ये धीमी आंच पे काफ़ी देर तक पकती है, तब जाके ये गाढ़ी होना स्टार्ट होती है। बेसन भी पक जाता है और पालक तो हमने थोड़ा पहले ही गला लिया था, तो करेक्ट कंसिस्टेंसी आने में थोड़ा समय लगता है। एक बार ये बॉइलिंग पॉइंट पे आ जाए और थोड़ी गाढ़ी होने लग जाए इस तरह से, तो फिर आप इसे बीच-बीच में चला सकते हैं और धीमी आंच पे इसे छोड़ सकते हैं। अब बेसन पकना स्टार्ट हो गया है और बॉयल आ रहा है बहुत अच्छे से। तो थोड़ी देर में ये कढ़ी पक के एकदम तैयार हो जाएगी।
फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट करना बिल्कुल भी ना भूलें। कढ़ी को पकाते हुए मुझे 20-25 मिनट हो गए हैं और अब आप देख सकते हैं एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी आ गई है इसकी। एकदम स्मूथ हो गया ये मिक्सचर, पालक भी गल गया है और बेसन भी इसका पक चुका है। ये स्टेज है जब हमें गैस का फ्लेम बंद कर देना है और लगाना है इसमें एक बढ़िया सा तड़का। बिना तड़का लगाए भी आप इसे सर्व कर सकते हैं चावल के साथ, तो ये बहुत ही कमाल लगती है। लेकिन इसमें अगर हम मिर्च का घी बना के डालते हैं तो उससे फ्लेवर भी बढ़िया आता है और देखने में कढ़ी बहुत स्पेशल लगती है। एक से दो चम्मच देसी घी गरम करेंगे, उसमें साबुत लाल मिर्च डालेंगे और थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे जिससे कलर भी अच्छा आता है। तो ये गया तड़का कढ़ी के ऊपर और अब इसे आप गर्मा गर्म चावल के साथ सर्व करें या फिर चपाती के साथ सर्व करें, बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। ये राजस्थानी कढ़ी की रेसिपी आई होप आप ज़रूर ट्राई करेंगे और इसे पसंद भी करेंगे। ऐसी ही क्विक और टेस्टी रेसिपीज़ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई और मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक देखते रहें Swadya Rasoi, जहाँ है स्वाद भी और सेहत भी।